Hello dosto, आपका एक बार फिर से स्वागत है Technical Broker की एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम कैसे एक, दो या दो से ज़्यादा फाइल को मर्ज करके मर्ज करके एक नई फाइल के रूप में उसके कंटेंट को क्रिएट कर सकते हैं। यानी कि एग्जांपल के लिए हमारे पास एक से ज़्यादा टेक्स्ट फाइल है और हम चाहते हैं कि इन सभी टेक्स्ट फाइल का डेटा हमारी एक ही फाइल में आ जाए। तो एक मैनुअल ऑप्शन तो हमारे पास हमारे पास ये होता है कि हम सारी फाइल्स को ओपन करें और ओपन करने के बाद हम उसके कंटेंट को copy करें और नई फाइल में जाके पेस्ट कर दें। इसी तरीके से हर फाइल के साथ वन बाय वन करना पड़ेगा। लेकिन हमें Linux में बहुत इजी हो जाता है अगर हमें, हमारे पास ऐसा कोई टास्क होता है तो हम क्या करते हैं, एक से ज़्यादा फाइल को केवल एक सिंपल कमांड के द्वारा एक नई फाइल में मर्ज कर देते हैं और जो भी सारी फाइल्स का जो कंटेंट होता है वो एक नई फाइल में हमारे पास स्टोर हो जाता है। तो चलिए इसका लाइव प्रैक्टिकल देख लेते हैं। देखिए हमारे पास यहाँ पर तीन फाइल्स अवेलेबल हैं, file one, file two and file three. तो सबसे पहले हम इन सब का कंटेंट चेक कर लेते हैं, इन सब का लिखा हुआ है। फाइल वन, फाइल वन है this is file, file two का कंटेंट चेक करते हैं, this is file two, file three का कंटेंट चेक करते हैं, दिस इज फाइल थ्री। दोस्तों ये तीन फाइल है हमारे पास। हम चाहते हैं कि ये सारी फाइल का कंटेंट, अब यहाँ हमारे पास केवल तीन फाइल हैं, आपके पास हो सकता है और ज़्यादा फाइल हो और हर एक फाइल में बहुत ज़्यादा ज़्यादा डेटा हो। हमारे पास जो cat कमांड होता है, cat कमांड का यूज करके हम एक से ज़्यादा फाइल्स को मर्ज कर सकते हैं। फाइल वन, जो सिंटेक्स होता है cat स्पेस फाइल वन का नाम दे दिया, space file two, space file three, जितनी भी फाइल है उन सब फाइल्स के नाम स्पेस स्पेस करके देते जाना है। उसके बाद हमें ग्रेटर देन ऑपरेटर का यूज करना है। ग्रेटर देन ऑपरेटर क्या करेगा, जो इसका आउटपुट आएगा यानी कि cat file one, file two, file three, इसका आउटपुट सेव कर देगा एक नई फाइल में। तो नई फाइल का नाम क्या रखते हैं, न्यू फाइल, न्यू फाइल रख लेते हैं इसका नाम। देखिए कमांड हमारा रन हो चुका है। अब हमारे पास एक न्यू फाइल है, इसको चेक करते हैं कि इस न्यू फाइल का कंटेंट क्या है। तो देखिए न्यू फाइल का कंटेंट है हमारे पास, this is file, this is file two, this is file three, जो कि हमारा कंटेंट था फाइल वन, फाइल टू और फाइल थ्री का। और ये सेम ऑर्डर में ही जो कंटेंट होता है वो उसको अपेंड करता है। अब मान लीजिए हमारे पास एक नई फाइल है, हमारे पास एक और फाइल है, जैसे file one, file two, file three, तीन फाइल है। इसके अलावा एक और फाइल है। हम चाहते हैं उस फाइल का डाटा ओवरराइट ना होके उसी में और ज़्यादा अपेंड हो जाए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम सिंगल ऑपरेटर का, सिंगल ग्रेटर देन ऑपरेटर का यूज़ ना करके डबल सिंबल्स का यूज़ करेंगे। तो चलिए देखते हैं। फाइल वन File one, file two, file three हम क्या कर देंगे यहाँ पे, हमने अभी सिंगल ग्रेटर देन साइन लगाया था, अब हम डबल लगा देंगे। तो डबल ग्रेटर देन साइन से क्या होता है, जो कंटेंट होता है वो ओवरराइट नहीं होता। अगर आप सिंगल का यूज करेंगे तो अगर उस फाइल में पहले से कोई कंटेंट होगा तो वो ओवरराइट हो जाएगा, लेकिन अगर आप डबल साइन का यूज करेंगे तो वो कंटेंट ओवरराइट नहीं होगा, बल्कि वो अपेंड हो जाएगा। अपेंड हो जाएगा मतलब जो भी आप cat में तीन फाइल आपने दी है या जितनी भी फाइल दी है वो नई वाली फाइल में लास्ट में ऐड हो जाएगा। मैं चलिए आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो देखिए कमांड हमारा रन हो चुका है। अब हम देखते हैं न्यू फाइल के कंटेंट क्या है। तो देखिए this is file, this is file two, file three, और दोबारा से यही लाइन रिपीट है, क्योंकि हमने क्या किया है, अब हमने फाइल वन, फाइल टू और फाइल थ्री के कंटेंट को अपेंड कर दिया है। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे डबल साइन की जगह केवल सिंगल साइन का यूज करता हूँ तो क्या होगा, तो अब इसका जो कंटेंट है वो ओवरराइट हो जाएगा, यानी जो कंटेंट पहले था अब वो डिलीट होकर नया कंटेंट अपडेट हो जाएगा। देखिए तो this is file, this is file two, file three. So that's it for today guys. मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।